नमस्कार दोस्तों, डायरेक्टली चलते हैं क्यूएनए की साइड, क्योंकि आज के क्यूएनए में होने वाला है काफी सारा मजा और आज इस क्यूएनए पे डिस्कस करते हैं थोड़ा सा। सबसे पहला क्वेश्चन है पुनीत जी का, ये कह रहे हैं कि quant smallcap fund आपने कंसिडर क्यों नहीं किया। जो कल मैंने वीडियो डाली थी कि यार कौन से टॉप थ्री म्यूचुअल फंड हो सकते हैं स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर सेवन ईयर प्लस किसी का अगर टाइम होराइजन है उनके लिए। सो वहां पे हमने कुछ mutual funds की बात करी थी, जैसे एसबीआई हो गया था, कोटक हो गया था और उसी के साथ साथ Nippon India small cap mutual fund हो गया था। ठीक है, वहां पे हमने एट पैरामीटर्स को कंसिडर किया था, जिसके बेसिस के ऊपर हमने 25 से 26 म्यूचुअल फंड को एनालाइज किया। उसके बाद हमने वो तीन म्यूचुअल फंड निकाले थे और जिस वजह से हमने उठा करके वो म्यूचुअल फंड ला करके आपने सामने रखे, जहां पे हमने वोलेटिलिटी को कंसीडर किया था, जहां पे हमने बीटा को कंसीडर करा था, जहां पे हमने अल्फा को कंसीडर किया था, जहां पे हमने टर्नओवर रेशियो को कंसीडर किया था और ऐसे ही आठ फैक्टर्स थे जिसके बेसिस के ऊपर इन सारे mutual funds के नंबर काफी अच्छे आए और उसके बेसिस पे हमने ये तीन म्यूचुअल फंड निकालने की कोशिश की थी। पूरा पूरा डेटा आपके सामने था, पच्चीस म्यूचुअल फंड एनालाइज किया था। अब उस केस के अंदर जो क्वांट म्यूचुअल फंड था वो टर्नओवर रेशियो में मात खा रहा था, वो वोलेटिलिटी में मात खा रहा था, जिस वजह से वो टॉप थ्री के अंदर नहीं आया। लेकिन हमने वहां पे रिटर्न्स सोनली कंसिडर नहीं किया था कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ हाई रिटर्न दे रहे हो तो हम उसको कंसिडर नहीं कर रहे थे, हम ओवरऑल पोर्टफोलियो को लेकर कंसिडर कर रहे थे। और एक सही वे ऑफ इन्वेस्टिंग अगर आप एक लॉन्ग ट्रेजेक्टरी के लिए देख रहे होते हो तो वही होती है कि आपने हमेशा टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड को नहीं पकड़ना होता, क्योंकि टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड अलग-अलग टाइम होराइजन के हिसाब से अलग-अलग हो सकते हैं। सो सारे के सारे जो पैरामीटर्स हमने कंसिडर करे थे उसके बेसिस पे वो तीन चार mutual funds निकल के सामने आए थे। और काफी सारे पैरामीटर्स में तो ऐसा भी हो रहा था कि जितने भी नए एनएफओ आए थे जिसने टॉप परफॉर्मिंग रिटर्न दिए हैं, जैसे बंधन स्मॉल कैप हो गया, महिंद्रा मनुलाइफ स्मॉल कैप हो गया, वो जो पांच साल वाला क्राइटेरिया था उसको ही फुलफिल नहीं कर पा रहे थे, तो इस वजह से भी हटे थे। तो ये एक मेजर रीजन था जिस वजह से हमने क्वांट को इंक्लूड नहीं करा था। अगर आप पोर्टफोलियो पर्सपेक्टिव और बाकी सारी चीजों से देखोगे तो डेफिनेटली वो one of the best mutual fund है और शायद इस चैनल के ऊपर सबसे ज्यादा उसके बारे में हमने ही डिस्कस करा और किसी ने करा भी नहीं होगा। तो उसको हमने कंसिडर इसलिए नहीं किया क्योंकि वो पैरामीटर्स के अंदर फिट नहीं हो रहा था और सेवन प्लस ईयर्स के लिए किसी को इन्वेस्ट करना है तब हमने वहां पे लिया था। और सेवन प्लस ईयर्स अगर आपके पास है तो अगर आप चाहो क्वांट देख सकते हो, लेकिन quant as a mutual fund history उसके सेवन प्लस ईयर की नहीं है। तो इस वजह से हमने कहीं ना कहीं उसे इग्नोर करने की कोशिश करी थी और सारे के सारे पैरामीटर्स के साथ भी वो मैच नहीं हो रहा था। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन की साइड, जो काफी सारे लोगों ने मेरे से पूछा है कि भाई आपने जो लास्ट वीडियो बनाई थी स्मॉल कैप वाली, वो akshat की कॉपी थी, वो कहीं ना कहीं akshat से कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड आपको देखने को मिल रही थी। बहुत बढ़िया, आपने जो क्वेश्चन पूछा कहीं ना कहीं वो सही भी था और कहीं ना कहीं वो गलत भी था। और इसी के साथ साथ एक सो कॉल्ड यूट्यूबर है जिन्होंने एक वीडियो क्रिएट करके बता दी कि akshat श्रीवास्तव ये सारे मिल करके रिटेल इन्वेस्टर को फंसा रहे हैं। चलो ठीक है, इसके ऊपर भी कुछ बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या वो akshat श्रीवास्तव से रिलेटेड या उससे इन्फ्लुएंस होकर के वीडियो बनाई गई थी।
पहली चीज़ बता दूं, देखो यार यूट्यूब के ऊपर आप जितनों को देखोगे कोई दिक्कत नहीं है, आपको देखना चाहिए, आपको हर इंसान का पर्सपेक्टिव समझ आना चाहिए। उस पर्स-, उस पर्सपेक्टिव के बेसिस के ऊपर आप अपने एक्शंस ले सकते हो या नहीं ले सकते, because no one guarantee you कि डेफिनेटली उसकी स्ट्रेटेजी काम करेगी। पहली चीज़ तो ये हो गई। तो इस वजह से आपको हर एक इंसान को देखना चाहिए, चाहे आप एस I P verse को देखना चाहते हो, चाहे आप राजू सर को देखना चाहते हो, चाहे आप अक्षय श्रीवास्तव को देखना चाहते हो, चाहे basant maheshwari जी को देखना चाहते हो, आप ना जाने कितने लोग हैं, तो आप किसी को भी देख सकते हो। सारे के सारों के पास अपनी कुछ क्वालिटीज हैं और अपने कुछ नेगेटिव्स हैं। क्वालिटीज आपको वहां से पिक करनी चाहिए, नेगेटिव्स आपको वहां पे छोड़ देने चाहिए। आपके अकॉर्डिंग क्या चीजें सही हैं आपको वो देखनी चाहिए। सेम चीज मैं अपने लिए भी करता हूँ। अब बात करते हैं अक्षय श्रीवास्तव वाले, because भाई ने आकर के सीधे सीधे बोल दिया अक्षय श्रीवास्तव की कॉपी वीडियो। चलो ठीक है, यहाँ पे देखते हैं। ये आपके सामने एक वीडियो है जो चैनल पे जाकर के आप आसानी से देख सकते हो, आज भी लाइव है। ये वीडियो हमने बनाई थी करीब करीब, अ, छह महीने पहले के आसपास। इस डे थोड़ी सी रैली देखने के बाद वो वापस से कंसोलिडेट हुआ और वापस से नीचे की साइड चला गया और कोई भी पैसा नहीं बना। तो मेरे भाई इस चीज को समझाने का सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल सा रीजन है, क्योंकि ज्यादातर लोग इस समय पे कमेंट करते हैं लमसम का टाइम कब आएगा, लमसम काफी टाइम हो गया नहीं आया, गिरेगी कम मार्केट, क्या चीज हो गया। देखो अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है मार्केट में, हमेशा अपॉर्चुनिटी होती है अगर आप डायरेक्ट Investing करते हो। लेकिन अगर आप स्मॉल कैप के अंदर भी इन्वेस्ट करते हो, पेशेंस रखना जरूरी है, धैर्य रखना जरूरी है। मार्केट जब चढ़ रही होती है, हमेशा ऑल टाइम हाई के आसपास इन्वेस्ट करोगे तो काफी लंबा पीरियड आपको देखने को मिलेगा जब आपका पैसा नहीं बनेगा। मार्केट में स्मॉल कैप के अंदर स्पेशली नीचे खरीदना है, ऊपर जाते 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 थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक करना है। तो इससे क्या होगा, इससे आपका फॉल बैक प्लान बन जाएगा। दूसरी चीज, आप अगर 10-15% अपना पैसा खो भी देते हो ना, तो भी आपने
Because index mutual funds के अंदर अगर बाजार गिर जाता है तो पास्ट डेटा हमें ये बताता है कि वो रिकवर नहीं कर पाता, ठीक है। और सेम चीज मैंने आपको कल की वीडियो के अंदर डिस्कस करके बताई कि मैंने सारा का सारा पैसा जो मेरा इंडेक्स म्यूचुअल फंड का पैसा था, Nippon India small cap 250 index fund का पैसा, जिसमें मैंने अपने ओवरऑल पोर्टफोलियो का अप्रॉक्सीमेटली 10 टू 20% के आसपास लगाया हुआ था, उसके अंदर से 25% ऑलरेडी मैंने निकाल लिया था कुछ टाइम पहले। कब निकाला था? आज से करीब करीब 6 महीने पहले जब ये वीडियो बनी उसी के आसपास निकाला था। और इस समय पे अगर आप देखोगे तो मैंने बाकी का पैसा निकाल लिया। तो रही बात क्या akshat श्रीवास्तव से होकर के इन्फ्लुएंस होकर के निकाली थी? नहीं। इवन वहां पे जो मैंने लास्ट वीडियो के अंदर कॉल आउट करा था कि मैंने शायद फ्राइडे के आसपास निकाला था, उसकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आप देख सकते हो। akshat की वीडियो के आने से पहले वो जो ट्रांजैक्शन थी वो इनिशिएट हो चुकी थी। सो उनकी जब वीडियो आई है करीब नौ साढ़े नौ बजे के आसपास, उससे पहले जो ट्रांजैक्शन थी वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी थी, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त के आसपास दिख रहा है। सेकंड चीज रही बात बीएफएसआई के अंदर मैं खुद इन्वेस्ट करता हूं नहीं करता, जो टिपिकली लोग आपको सजेस्ट करते हैं कि भाई जो आप कहते हो आप खुद करते हो या नहीं करते। सो इस चैनल का मोटिव ये था कि जो मैं करता हूं, जो मैं नया सीखता हूं, वो मैं आपके साथ हमेशा शेयर करता रहूं। तो ये जो ट्रांजैक्शन आपको दिख रहे हैं यहाँ पे आप खुद देख सकते हो कि मैंने काफी सारे डिसेंट लेवल के लमसम
क्वांट के बीएफएसआई के अंदर कर रहे हैं। ये रीसेंट ट्रांजैक्शन है और मेरे पास एक दो अकाउंट और हैं जिसके थ्रू मैं इन्वेस्ट करता हूँ ताकि मेरी टैक्स हार्वेस्टिंग हो पाए, ठीक है। ये इतना सिंपल है और इसको इतना ज्यादा बढ़ा चढ़ा करके दिखाया गया है। क्यों? क्योंकि ये उन भाई साहब का काम है। उन्होंने इससे पहले कोई सिन्हा सर थे, उनके ऊपर जाकर के वीडियो बने और दबा करके व्यूज छापे, कोई दिक्कत नहीं है। कल उन्होंने आकर के akshat श्रीवास्तव पे वीडियो बना दी और दबा दबा करके व्यूज छापने की कोशिश थी। उससे पहले जाकर के उन्होंने पुष्कर जी के ऊपर वीडियो डाल दी, टॉप परफॉर्मिंग वीडियो में ले जाओ। ये तीन चार लोग हैं, इन लोगों को एक्सपोज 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 करते रहते हैं। इनकी आप पुरानी वीडियोस जा करके देख लो, मेरे पास वीडियोस हैं डाउनलोड करके मैंने रखी हुई हैं, अगर आपको चाहिए तो आप मेरे को बता देना, मैं आपको दिखा दूंगा। उसके अंदर इन्होंने खुद भी बहुत अच्छे अच्छे ज्ञान दिए हैं जो कि अब पता नहीं कितने सही हैं कितने गलत हैं। और मैं उनकी भी बात कर रहा हूँ, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, बिकॉज मुझे पता है आप ये वीडियो देख रहे हो, तो यहाँ पे आप बहुत सारे वो क्या होता है नक्षत्र यू नो बना करके बैठते हो ना पीछे, वो वाली वीडियोस कह रहा हूँ मैं। इन सारी चीज़ों में यार मैं पढ़ता नहीं, क्योंकि बचपनी चीज़ें और बच्चों वाली चीज़ों में मेरे को कोई इंटरेस्ट है नहीं कि मैं आपको ला करके घसीटूँ और यू नो फालतू के इल्ज़ाम लगाऊँ आपको आपके ऊपर, क्योंकि आपको वैसे भी कोई मुंह नहीं लगा रहा। आपने सिन्हा सर को उठा करके आ, कुछ भी बोल दिया तो <laughs> उनको बुरा लग रहा है, अगर आप पुष्कर को बोल रहे हो उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। क्यों फर्क नहीं पड़ता यार? जब कोई इंसान बहुत बड़ा हो जाता है ना तो आप उनको ज्यादा मुंह लगाते नहीं। और मैं भी आपके ऊपर वीडियो बनाने की यू नो ऑप्शन नहीं देता। आपने ये शायद दूसरी तीसरी बार करा है, इस वजह से मेरे को ये करना पड़ रहा है, बिकॉज आप इस वजह से एक नेगेटिविटी फैला रहे हो, क्योंकि आप खुद तो ग्रो कर नहीं पा रहे। और अगर कोई इंसान आपसे तेजी से ग्रो कर रहा है ना, बिकॉज मुझे आज भी याद है कि मेरे जो व्यूअर्स हैं वो आपके काफी काफी ज्यादा फॉलो करते हैं आपको, है ना। तो उस केस के अंदर क्या होता है कि जब मैं शायद दो तीन हजार सब्सक्राइबर थे आपके थे उस समय पे बीस हजार के आसपास, आज शायद मैं सत्रह सत्रह हजार सत्रह हजार दो सौ के आसपास हो चुके हैं और आपके आज में तीस हजार के आसपास। तो शायद आपको वो हजम नहीं हो रहा थोड़ा सा, तो उसको ना थोड़ा साइड रखो यार, इंसानियत की तरफ फोकस करो कि आप बढ़ रहे हो तो दूसरे को बढ़ने दो, है ना। खींच करके नीचे नहीं लाना होता, साथ लेके चलना होता है। एक्सपोज करके ना दुनिया को कुछ ही नहीं होने वाला, आपका खुद का बंटाधार होने वाला है, क्योंकि आज नहीं तो कल लोग आपको पहचान जाएंगे, क्योंकि आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं होता। आपने दो तीन आर्टिकल को सब्सक्राइब किया हुआ है, न्यूज़ एटीन को सब्सक्राइब किया हुआ है, वहां पे दो आर्टिकल आते हैं वो पढ़ के समझा दे, तो वही होता है। इसी के साथ साथ दो चीजें आती है आपको, आप कहते हो भाई लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट कर दो और लॉन्ग टर्म में पैसा बन जाएगा। इसके अलावा आपका पूरा चैनल मैं खंगाल दूं तो इसके अलावा तीसरा टॉपिक आपके पास मिलता भी नहीं है कि भाई लॉन्ग टर्म में ये होगा, लॉन्ग टर्म में वो होगा और लॉन्ग टर्म में ये होने वाला है। इसके अलावा कोई टॉपिक है ही नहीं भाई आपके पास कि भाई लॉन्ग टर्म के अलावा कुछ होगा। जैसे मेरे पास नहीं, काफी सारे लोग कहते हैं कि भाई लमसम के पास आपके पास ऑप्शन नहीं है, मार्केट गिरने वाली है, और इसके अलावा पता क्यों नहीं है टॉपिक। बुल रन के अंदर मेन टॉपिक्स यही होते हैं, क्योंकि अब बाजार को अगर आप रेगुलर बेसिस पे अपडेट दे रहे हो, बाजार के बारे में आप रेगुलर बेसिस पे अपडेट मांग रहे हो, बिना बहुत ज्यादा न्यूज को कंज्यूम करे और सिर्फ मेन टॉपिक को डिस्कस कर रहे हो, तो आप यही कर सकते हो, ठीक है। अगर आप ये बोलोगे ना लॉन्ग टर्म में पैसा बनेगा तो यूट्यूब चैनल बंद कर दो यार, क्योंकि लॉन्ग टर्म में तो बन ही जाएगा, आपके पास कुछ और है ही नहीं सिखाने के लिए लोगों को। तो अगर आपके पास कुछ है ही नहीं तो लॉन्ग टर्म में बन जाता है, बस ये हर इंसान को ही पता है मेरे भाई। अब चलते हैं, आप ये कहते हो कि भाई akshat श्रीवास्तव का दस करोड़ रुपए का पोर्टफोलियो है और यू नो जो भी चीजें आपकी हैं। सबसे पहली चीज भाई, कोई भी इंसान पेट से पैदा होकर के नहीं आता, उन्होंने एनसीईआरटी के अंदर पढ़ाई करी, मैंने उनके काफी चैनल देखे, उसमें कोई गलत बात नहीं है, इंसान को देखना चाहिए, सीखना चाहिए, ठीक है।
प्रॉब्लम क्या है ना कि आपको बेसिक लॉजिक समझ नहीं आते। आपको बेसिक लॉजिक क्या समझ नहीं आते, वो इंसान 10 करोड़ के साथ पैदा नहीं हुआ था, ठीक है। मैंने उसको, मैंने उसके चैनल को आज से 2 से 3 साल पहले भी करा है, जब उसका पोर्टफोलियो साइड ना 50 लाख रुपए के आसपास हुआ करता था। पता वो 10 करोड़ पे इतनी तेजी से कैसे पहुँचा है? डेफिनेटली यूट्यूब उसके पीछे एक मेन सोर्स है उसकी इनकम का, लेकिन उसने इन्वेस्टिंग के थ्रू अपने पैसे को गेन करा, इन्वेस्टिंग के थ्रू, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के थ्रू नहीं करा, क्योंकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के थ्रू, म्यूचुअल फंड के थ्रू अगर आपको करना है तो आपको 15 साल लगते हैं वहाँ तक पहुँचने में। आप 2-3-4 साल के अंदर एक डिसेंट कॉर्पस नहीं बना सकते, क्योंकि वहाँ पे टाइम होराइजन एक मेजर रोल प्ले करता है। इसी के साथ साथ आपकी regular income major role play करती है। You don't know about opportunity funds क्या होते हैं, you don't know about swing trading क्या होती है। स्विंग ट्रेडिंग भी नहीं होती यार, ये तो ये तो नॉर्मल सी चीज़ है कि अगर आपको कहीं पे अपॉर्चुनिटी दिख रही है तो you will change your portfolio. और जब आप अपना पोर्टफोलियो चेंज करते हो ना, वहाँ पे आपकी टैक्स हार्वेस्टिंग पैरेलली चलती रहती है। बिकॉज अब मैं क्या बताऊँ आपको, टैक्स हार्वेस्टिंग भी नहीं पता होगी बेसिकली होती क्या है। तो आप कहते हो लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म में। जब एक इंसान एक डेढ़ करोड़ के कॉर्पस पे बैठा होगा और उसको बोलोगे ना भाई बारह साढ़े बारह परसेंट का आप टैक्स दे दो उठा करके, वो इंसान आपको तब आके बोलेगा कि भाई एक तो इन्फ्लेशन एडजस्ट हो गया मेरे रिटर्न के अंदर से, ऊपर से बारह, बारह साढ़े बारह परसेंट के आसपास के टैक्स भी दे दूं, क्योंकि टैक्स हार्वेस्टिंग ये बात आपके पूरे चैनल पे कहीं पर नहीं हो रखी है ना। टैक्स हार्वेस्टिंग आप इतने छोटे से कॉन्सेप्ट में समझा देते हो कि वो समझ ही ना आए इंसान को। तो जब आप अपने पोर्टफोलियो को स्विच करते हो ना, तो वहां पे टैक्स हार्वेस्टिंग के बेनिफिट भी मिलते हैं, जो शायद मुझे नहीं पता आपको पता है या नहीं पता, होपफुली पता होंगे। अगर पता है तो भाई कवर किया करो ताकि लोगों को सीखने को मिले। नेक्स्ट कमेंट की बात करते हैं, जहाँ पे आप कह रहे हो कि भाई म्यूचुअल फंड से पैसा बन जाता है, स्मॉल कैप में 10 साल के लिए इन्वेस्टेड हो तो आप रहो। आपको क्या पता है कितने लोग हैं 10 साल के लिए इन्वेस्टेड, और आपके पास कुछ नया है नहीं सिखाने के लिए, तो आप सेम चीज बार बार रिपीट करते हो। मैं आपको दोबारा बताता हूँ कि एग्जैक्टली मैंने वीडियो में बोला क्या था, ये मैं दोबारा चला के दिखा देता हूँ। जितने लोग भी ऑफेंड हो रहे थे कि यार आपने तो बेच दिया अपना ओवरऑल पोर्टफोलियो ना, स्मॉल कैप में पैसा नहीं बनेगा, अगले दिन आप कह रहे हो कि भाई 3 स्मॉल कैप के म्यूचुअल फंड, तो मैं आपको दिखाता हूँ मैंने बोला क्या था बेसिकली अपनी लास्ट वीडियो के अंदर। स्मॉल कैप निफ्टी 250 इंडेक्स, जब मैंने वहां पे एनालिसिस करी थी, मैंने आपको साफ-साफ बताया था कि यार उस समय पे मैं भी उसके अंदर पैसा डाल रहा हूं, और उस समय जब मैंने पैसा डाला था उसके बाद वहां पे मैंने एक बार प्रॉफिट बुक भी करा है बीच में, बाकी का पैसा मैंने पड़े रहने दिया था कि भाई मार्केट चलेगी तो चलती रहेगी। तो जो मैंने पैसा यहाँ पर डाला था वो मैंने पूरी तरीके से देखो, यहाँ पे मैंने क्या बोला है कि ये मेरा कोर पोर्टफोलियो है, कोर के अंदर स्मॉल भी है, मिड भी है, लार्ज भी है, लार्ज के अंदर फ्लेक्सी कैप आते हैं, ठीक है। अब आप बोल सकते हो कि यार आपके पास तो 10 साल का टाइम पीरियड है, आपको स्मॉल क्यों लेना है, लार्ज क्यों लेना है। एक पोर्टफोलियो डिजाइनिंग नाम की ना चीज होती है जो हर इंसान को करनी चाहिए ताकि उसका पोर्टफोलियो ना बैलेंस रहे। स्मॉल कैप गिरेंगे, बड़े वाले बचाएंगे, बड़े वाले नहीं चलेंगे, स्मॉल कैप बूस्ट करेगा। बेसिक पोर्टफोलियो, अ, बिल्ड कैसे करते हैं शायद आपको ये चीज पता होगा, तो आप वो चीज देखना। और यहाँ पे ना अपॉर्चुनिटी फंड वाली बात हो रही है। बाय द वे ये वो अपॉर्चुनिटी फंड है जो आप कहते हो कि भाई मैं तो फुल्ली इन्वेस्टेड रहता हूँ, लेकिन जिस दिन बाजार गिरता है आपकी वीडियो में आता है कि शिट मैंने तो अपॉर्चुनिटी फंड से पैसा निकाल के इन्वेस्ट किया, उसके ऊपर क्लैरिफिकेशन <laughs> जरूर दे देना आप।
रही बात कि यार ये पैसा कहाँ से निकला, ये निकला भाई स्विंग ट्रेडिंग वाले इस जगह से, जहाँ पे मैं शायद आज से नहीं ना जाने सालों से कहता आ रहा हूँ। अदानी के ऊपर मैंने करीब करीब 12-13% के आसपास का गेन किया था, जिसके अंदर ज्यादा नहीं बस 80-90 हजार रुपए का गेन था, वो मैंने आपको स्क्रीनशॉट के साथ दिखाया था। I know आपने वो वीडियो देखी थी क्योंकि उसके ऊपर आपकी वीडियो आई थी। उसका सेकंड मैंने पैसा बनाया था करीब करीब 7-8% के आसपास, मे बी शायद 2-3 दिन की बात है, ये एक महीने की बात की बात कर रहा हूँ मैं। उसके अंदर आपको देखने को मिला था करीब 8 से 10% के आसपास, आई मीन 4% के आसपास के जो बने थे करीब करीब चालीस हजार रुपये, पचास हजार रुपए के आसपास, ठीक है। ये वो अपॉर्चुनिटी फंड है ना, यहीं से निकलता है, यहीं से डलता है। अब मैं आपके पास क्या ही बात कर सकता हूँ, because problem ये है कि आपके पास बात करने के लिए 2-3 टॉपिक होते हैं कि लॉन्ग टर्म में पैसा बन जाएगा, और लॉन्ग टर्म में हम सबको बना भाई पैसा बन जाएगा, लॉन्ग टर्म में कितना लॉन्ग है ये आप कभी क्लियर नहीं करता, ठीक है। ये चीज़ तो होगी बात क्लियर अलग से। अब बात करते हैं कि स्ट्रेटजीज के ऊपर क्यों होती है बात, एजुकेशन इंपॉर्टेंट क्यों है। देखो जब भी आप कभी वीडियो देखते हो ना किसी भी इंसान की, एक्स वाई जी के इंसान की, तो वो जो पर्सपेक्टिव आपके सामने प्रपोज कर रहा है, ठीक है, वो पर्सपेक्टिव समझने की अगर आपने कोशिश करी और उससे रियल लेवल की नॉलेज अगर आपने एक्सट्रैक्ट करी, तो देखो आज मेरा यूट्यूब चैनल है, कल को इनके भाई का जो यूट्यूब चैनल है, परसों किसी और का यूट्यूब चैनल है ना, हर इंसान अपना पर्सपेक्टिव चिपका रहा है। आपको अपना पर्सपेक्टिव सीखना पड़ेगा। और इस चैनल का मेन मोटिव एक, because मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ मेरे भाई, मैंने आज तक नहीं बोला मैं कोई एक्सपर्ट हूँ। मैंने ये चैनल इस मोटिव से शुरू करा था बिकॉज शायद 2020 2022 के आसपास जब हमारा बाजार गिर रहा था, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था कि यार हम किससे डिस्कस करें ये सारी चीज़ें, तो उस वजह से खोला था कि मैं क्या कर रहा हूँ मैं आपको बताऊंगा, सारी की सारी चीज़ें अपडेट्स होंगी, मेरी पर्सनल नॉलेज के बेसिस पे जितना मैंने सीखा है मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। क्योंकि अगर इनिशियल लेवल पे किसी ने मेरी करी होती तो शायद मैं, मैंने इनिशियल लेवल पे जो लॉसेस करे, और इन्होंने कभी शायद लॉसेस बताए भी नहीं, मैंने तो खुल के आपको लॉसेस बताए कि भाई मैंने आई एक्स के अंदर हमने 50% तक पैसे उड़ा दिए थे अपने, है ना। तो ये बेसिक चीज़ है, ये चीज़ें कोई नहीं डिस्कस करता, क्यों हर इंसान अच्छी अच्छी बातें करता है, कोई इंसान कुछ नहीं कहना चाहता हाँ भाई मैंने कुछ गलत किया, क्योंकि हर किसी को फोमो रखा है कि भाई मेरे को तो भगवान ही मान लो, भगवान हो जाऊंगा तो सही है। देखो यार हर इंसान गलत करता है, हर इंसान कुछ ना कुछ सीखता है, तो किसी से अगर आप कुछ नई चीज़ सीख रहे हो तो उसमें कुछ गलत बात नहीं है, पहली चीज़ हो गई ये। दूसरी चीज़, अगर आप किसी भी इंसान को फॉलो कर रहे हो, इवन मुझे कर रहे हो नहीं कर रहे, किसी और को कर रहे हो नहीं कर रहे, सबसे पहले सिर्फ आपको एक चीज़ समझनी है, क्या वो आपको पढ़ाने पे फोकस कर रहा है या वो आपको ज्ञान चिपका करके जा रहा है। अगर वो आपको पढ़ाने पे फोकस कर रहा है, वो आपको कुछ नई चीज़ सिखाने की कोशिश कर रहा है, वो आपके लिए एक पर्सपेक्टिव क्रिएट कर सकता है, आपको अपना पर्सपेक्टिव बता सकता है जिससे आपका पर्सपेक्टिव क्रिएट हो पाए, तो वो बेनिफिशियल है। अगर आपको सिर्फ एक इंसान ये बोलता है कि भाई इतना करोड़ रुपए कैश में पड़ा हुआ है, इतना करोड़ रुपए म्यूचुअल फंड मैनेजर के पास पड़ा हुआ है, वो तो डाल ही देगा, ये तो सबको पता भाई वो डाल ही देगा। लेकिन एक बात बताओ, अगर आपने एक म्यूचुअल फंड को स्पेसिफिक दे दिया, स्मॉल कैप को दे दिया, लेट सपोज हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, अगर आपने स्मॉल कैप को दे दिया और फंड मैनेजर को भी लग रहा है कि यार क्या पागलपन चल रहा है स्मॉल कैप के अंदर, तो यार मुझे लग रहा है ओवर वैल्यूड है। मैं फंड मैनेजर का पर्सपेक्टिव बता रहा हूँ, मैं एक एग्जाम्पल है, दोबारा एग्जाम्पल है, दोबारा ध्यान से सुन लो, एग्जाम्पल है। तो वो चाहे या ना चाहे वो अपना 25% तो लार्ज कैप में एलोकेट कर देगा, लेकिन बाकी का पैसा वो स्मॉल कैप में ही डालेगा, ठीक है। अब चाहे रिटेल इन्वेस्टर से खरीदता जाए, खरीदता जाए, खरीदता जाए, वो चलता जाए, वो कुछ गलत नहीं है, वो गलत हर इंसान हो सकता है, ठीक है। इवन बड़े-बड़े रिसर्च हाउसेस गलत हो जाते हैं, तो आप और मैं तो शायद कुछ भी नहीं है, समझ आ गया आपको शायद। तो ये होता है, क्या होता है अगर आपको कोई इंसान सिखाने पे फोकस कर रहा है कि एक नया पर्सपेक्टिव, नई नॉलेज दे रहा है, आपको अपना दिमाग लगाने पे यू नो हेल्प कर रहा है कि अपना दिमाग तो लगाओ, डेटा के ऊपर बात तो करो, स्क्रीन शेयर करके चीजें दिखाने की तो कोशिश कर रहा है कि यार ये ऐसे काम करता है, ये ऐसे काम करता है। बैठ करके सिर्फ मुँह हिलाने से कुछ नहीं होता, चीजों को ना समझाना होता है, क्योंकि सामने वाले को ना आप अपने ऊपर डिपेंड नहीं बना सकते। लॉन्ग टर्म में पैसा बनेगा, लॉन्ग टर्म में यार ये तो तीन वीडियो है, तीन वीडियो में बनाओ, खत्म करो बात, उसके बाद क्या ही करना है। अस्सी करोड़ कैश में है, वो कर लेंगे। अगर आपके बिहाफ पे फंड मैनेजर इतना ही एक्टिव होता ना, तो आपके बिहाफ पे बहुत अच्छा पैसा बना करके दे देता आपको, ठीक है। इसी वजह से जो फ्रंट रनिंग के केस होते हैं, कभी ये सामने नहीं आते, कभी ऐसे केस सामने नहीं आते कि भाई एक पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक है जो दो दो हजार के पीई वाले स्टॉक उठा करके रख रहे हैं, है ना। ये चीजें तो शायद आपने खुद भी कवर करी हैं, ठीक है, लेकिन आप ये शायद भूल जाते हो। तो फंड मैनेजर अच्छे हैं, लेकिन एज अ इन्वेस्टर आपको अपने पैसे की लायबिलिटी खुद लेनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ना किसी को ट्रोल करने की कोशिश करी है, ना कोई हेटरेट फैलाने की कोशिश करी है, जैसे ज़्यादातर लोग हर किसी को एक्सपोज करने की कोशिश करते हैं लेकिन अपनी पास्ट गलतियां भूल जाते हैं। तो यार इन सब का कोई फ़ायदा नहीं है। ये शायद पहली और आखिरी वीडियो थी इस टाइप की इस चैनल के ऊपर, मुझे कुछ खास इंटरेस्ट है भी नहीं। अब जो उनसे प्यार करते होंगे कर देना अनसब्सक्राइब, कोई उनसे प्यार नहीं करता हो तो मर्जी आपकी है, बट इट्स फाइन यार, ठीक है। मेरा काम है यहाँ पे मैं सिखा सकूँ जितना मुझे आता है, जितना मैं बाकियों से सीखता हूँ। मेरा ये मानना नहीं है कि मैं हर इंसान को एक्सपोज करता फिरूँ और उसके बिहाफ पे व्यूज़ लूँ। ये चैनल है लर्निंग के लिए, ये चैनल रिकमेंडेशन के लिए नहीं है। ये चैनल ये नहीं है कि मैं आपको बताऊँ आज ये बाय कर ले कल वो सेल कर दिया। ये मैं आपके साथ अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, बिकॉज आप लोग मेरे से पूछते हो कि भाई अगर आप कुछ बाय कर रहे हो सेल कर रहे हो तो प्लीज़ उसको बताना, जो ज़्यादातर लोग ये भी नहीं करते, ठीक है। तो बाय बाय।